दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस YouTube channel DTH tricks world में। दोस्तों क्या आपके भी DD FREE DISH के सेप्टोस में No Signal की प्रॉब्लम आ रही है और टीवी स्क्रीन पे कोई भी सिग्नल नहीं दिखाई दे रहा? तो आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यान से देखिए। इस वीडियो में आपको DD FREE DISH के सेप्टोस में आने वाली No Signal की प्रॉब्लम को सोल्व करने का सबसे आसान तरीका बताने वाला हूँ। तो दोस्तों कंप्लीट जानकारी पाने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखिए। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर लीजिए और आगे भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए अभी हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दिए घंटे के निशान को दबा के ऑल के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। दोस्तों इस वीडियो में बताई हुई एक एक सेटिंग आपको स्टेप बाय स्टेप करनी होगी, तभी आप अपने DD FREE DISH के सेप्टोस में No Signal की प्रॉब्लम को सोल्व कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको जाना अपने सेप्टोस के मेन मेन्यू के अंदर, फिर जाना आपको दोस्तों सिस्टम सेटअप के अंदर और यहाँ पे डिफॉल्ट वैल्यू के ऑप्शन पे जाके आपको ओके कर देना। इससे आपका सेप्टोक्स रिसेट हो जाएगा और इसमें वो चैनल आ जाएंगे जो चैनल आपके सेप्टोक्स बनने के टाइम पे सेव थे। ये चैनल यहाँ पे चलेंगे नहीं, तो इनमें से आपको कोई भी एक चैनल सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे पहले ही चैनल को रखूंगा। इसके बाद आपको वापस मेन्यू में जाना है, फिर जाना आपको प्रोग्राम सेटअप के अंदर और फिर जाना आपको पैरामीटर सेटअप में। पैरामीटर सेटअप में जाके आपको यहाँ पे DD FREE DISH की फ्रीक्वेंसी ऐड करनी होगी। तो दोस्तों यहाँ पर एलएन फ्रीक्वेंसी रहेगी जीरो सत्तानवे पचास, जीरो सत्तानवे पचास, ट्रांस फ्रीक्वेंसी रहेगी ग्यारह पाँच सौ दस, सिंबल रेट रहेगी उनतीस पाँच सौ, पोलर टीवी बाईस की ऊपर रहेगी और बाकी आपको कोई भी चेंज यहाँ पे नहीं करना है। और यहाँ पर रिमोट से ओके दबा देना है, फिर से आपको ओके दबा देना ताकि ये फ्रीक्वेंसी यहाँ पे सेव हो सके। इसके बाद में आपको मेन्यू से एग्जिट होना है और रिमोट से सिग्नल का बटन दबा देना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर DD FREE DISH की फ्रीक्वेंसी सेव हो चुकी है। तो अभी आप देखते हैं यहाँ पर सिग्नल नहीं आ रहा, तो इस पर सिग्नल लाने के लिए आपको अपनी डिश को सही से सेट करना होगा और यहाँ पर सिग्नल लाना होगा, तभी आप DD FREE DISH के पूरे चैनलों को देख पाएंगे। अब चलते हैं दोस्तों डिश की तरफ और मैं आपको इसी MPEG-2 set top box से डिश सेट करके सिग्नल लाने का सबसे आसान तरीका बता देता हूँ। तो देखिए दोस्तों मैं अपने डिश के पास में आ चुका हूँ और इसी पे मैं आपको DD FREE DISH के सिग्नल सेट करके बताऊंगा। तो डिश सेट करने से पहले आपको एलएनबी का स्क्रू एंगल सही करना होगा। तो स्क्रू ड्राइवर की मदद से आपको एलएनबी क्लैंप पे लगे हुए स्क्रूओं को ढीला कर लेना है। इसके बाद में आपको एलएनबी का स्क्रू एंगल कर देना माइनस पच्चीस। तो इस तरीके से आपको एलएनबी को घुमा देना और वापस स्क्रू को टाइट कर देना। तो इस तरीके से आप एलएनबी की पोजिशन रखेंगे तभी आपको सिग्नल सही से मिल पाएगा। और यहाँ पर देखिए मैंने अपना सेप्टोक्स यहीं पे कनेक्ट किया हुआ है, तो सेप्टोक्स की डिस्प्ले पर आपको सिग्नल दिखाई देगा। MPEG-2 set top box से ही आप आसानी से डिश सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिग्नल नहीं आ रहा, सिग्नल लाने के लिए आपको डिश को सही से सेट करना होगा। तो इसके लिए आपको डिश के पीछे लगे हुए नट बोल्टों को ढीला कर लेना है। मैं यहाँ पे ये दस ग्यारह नंबर का पाना ले रहा हूँ और इसी से मैं यहाँ पे नट बोल्ट ढीले करूंगा। ज्यादातर डिश में यही लगता है। तो यहाँ पे आपको पीछे के नट बोल्टों को ढीला कर लेना है ताकि जो डिश है वो अप डाउन और लेफ्ट राइट हो सके। अब देखिए नट बोल्ट यहाँ पे ढीले हो चुके हैं, तो डिश यहाँ पे अप डाउन और लेफ्ट राइट हो रही है। अब डिश को सेट करने के लिए आपको डिश के पीछे खड़े होना है और देखिए इस तरह पर ईस्ट साइड आपको हल्का सा राइट हैंड साइड में डिश को घुमाना और हल्का हल्का अप डाउन और हल्का हल्का लेफ्ट राइट करते रहना और जहां पे सबसे ज्यादा सिग्नल मिल जाए वहीं पे आपको डिश को टाइट कर देना। तो आपको डिश को हल्का सा राइट हैंड साइड में घुमा देना है और इसके बाद में आपको डिश को धीरे धीरे अप डाउन और धीरे धीरे लेफ्ट राइट करते रहना और जहां पे आपको सबसे ज्यादा सिग्नल मिल जाए वहीं पे आपको डिश को टाइट कर देना। तो इस तरीके से आपको अपने डिश को एडजस्ट करते रहना।
यहाँ पर ऐसा नहीं कि आप अपनी डिश के पास में गए, आपने डिश को हिलाया और आपको एकदम से सिग्नल मिल जाए। यहाँ पर आपको अपनी डिश को धीरे धीरे एडजस्ट करते रहना, तभी आपको सिग्नल सही से मिल पाएगा। और आपको जहाँ पर सबसे ज़्यादा सिग्नल मिल जाए वहीं पर आपको अपनी डिश को टाइट करना। यहाँ पर दोस्तों मुझे सिग्नल मिलना शुरू हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पर सिग्नल कम है, तो मैं यहाँ पर डिश को और एडजस्ट करूंगा ताकि यहाँ पर सिग्नल बढ़ सके। तो इसी तरीके से आपको भी अपनी डिश को एडजस्ट करना है, जहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा सिग्नल मिल जाए वहीं पे आपको डिश को टाइट करना है। तो यहाँ पर दोस्तों मुझे अच्छी तरीके से सिग्नल मिल चुका है। अब मैं आपको MPEG-2 सेप्टोस की डिस्प्ले पर यहाँ पर सिग्नल दिखा देता हूँ। तो आप देखते हैं यहाँ पर सिग्नल 88, 87% हो रहा है, यानी कि दोस्तों जो हमारी डिश है वो अच्छी तरीके से सेट हो चुकी है। और इसी तरीके से आपको भी अपनी डिश को अच्छी तरीके से सेट करना होगा। यहाँ पर दोस्तों आप डिश की पोजीशन देखते हैं, DD FREE DISH के सिग्नल आप किसी भी डिश पे आसानी से सेट कर सकते हैं। यहाँ पर एलएनबी का स्क्यू एंगल आपको इसी तरीके से रखना होगा, तभी आपको DD FREE DISH के सिग्नल सही से मिल पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने आपको डिश सेट करने का सबसे आसान तरीका बता दिया और एक बार फिर से आपको मैं यहाँ पर सिग्नल दिखा देता हूँ। तो MPEG-2 सेप्टोस की डिस्प्ले पर आप यहाँ पर सिग्नल देखते हैं। दोस्तों डिश सही सेट होने के बाद में आपने जो डिश के पीछे से नट बोल्ट ढीले किए थे उनको आपको वापस से टाइट कर देना है। यहाँ पे मैं वही 10-11 नंबर का पाना यूज में ले रहा हूँ और इसी से मैं यहाँ पे नट बोल्टों को टाइट कर रहा हूँ। तो इसी तरीके से आपको भी अपनी डिश को टाइट कर देना ताकि आपकी डिश वापस से हिले नहीं। यहाँ पर मैंने सभी नट बोल्टों को टाइट कर दिया। अब चलते हैं टीवी की तरफ और मैं अब आपको इसके आगे का प्रोसेस बता देता हूँ। अब दोस्तों मैं टीवी के पास में आ चुका हूँ और मैंने अपना सेट टॉप बॉक्स वापस टीवी के पास में लगा दिया। और अब आप यहाँ पर सिग्नल क्वालिटी देखते हैं 87, 88% हो रही है। अब दोस्तों आपको सेट टॉप बॉक्स मौजूद सभी पुराने चैनलों को डिलीट करना होगा। तो इसके लिए आपको जाना अपने सेट टॉप बॉक्स के मेन मेन्यू के अंदर, फिर जाना आपको एडिट प्रोग्राम में और यहाँ पर डिलीट ऑल प्रोग्राम कर देना। इसके बाद वापस मेन्यू में जाना है, फिर जाना रेडियो चैनल लिस्ट के अंदर, फिर से मेन्यू में जाना है, फिर से जाना एडिट प्रोग्राम के अंदर और फिर बाद में यहाँ पर डिलीट ऑल प्रोग्राम कर देना। अब यहाँ पे सभी पुराने चैनल डिलीट हो चुके हैं। तो नए चैनल ऐड करने के लिए आपको वापस मेन्यू में जाना है, फिर जाना आपको टीवी चैनल लिस्ट के अंदर, फिर से आपको मेन्यू में जाना है, फिर जाना आपको प्रोग्राम सेटअप के अंदर। इसके बाद में आपको जाना ऑटो स्कैन के अंदर और यहाँ पर एल एन फ्रीक्वेंसी डालनी है जीरो सत्तानवे पचास, जीरो सत्तानवे पचास और रिमोट से ओके का बटन दबा देना है। इसके बाद में आपका सेट टॉप बॉक्स यहाँ पर स्कैन होना चालू हो जाएगा। तो देखते हैं यहाँ पर दोस्तों DD FREE DISH के चैनल आने लगे। मैंने यहाँ पर वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर दिया ताकि वीडियो ज्यादा लंबी ना हो। यहाँ पर स्कैनिंग कंप्लीट होने पर 94 चैनल टीवी के और 40 रेडियो के चैनल मिल जाएंगे। अब ये चैनल आपको मैं चला के दिखा देता हूँ। दोस्तों साइड मैंने यहाँ पर वीडियो का कुछ पार्ट ब्लर किया ताकि कॉपीराइट इशू ना हो। बाकी आप देखते हैं बैकग्राउंड में चैनल अच्छी तरीके से चल रहे हैं और आपके पास में सभी चैनल यहाँ पे अच्छी तरीके से चलेंगे। अब दोस्तों मैं आपको DD FREE DISH की MPEG-2 सेप्टोस की आज की नई चैनल लिस्ट दिखा रहा हूँ। साइड में आप चैनल लिस्ट देखते हैं जिसमें आपको चैनलों के नाम देखने को मिल जाएंगे।
जो चैनल आज की डेट में DD FREE DISH पे अवेलेबल है उन सभी चैनलों के नाम आप इस लिस्ट में देख सकते हैं। और दोस्तों आप अपने सेप्टोक्स को कभी भी स्कैन करेंगे तो आपके सेप्टोक्स में वही चैनल आएंगे जो channel currently DD free dish पे अवेलेबल रहेंगे। और दोस्तों पहले जो डीडी वंदे गुजरात, ई विद्या और एमएचआरडी के चैनल देखने को मिलते थे वो अब MPEG-4 में शिफ्ट हो चुके हैं। तो पूरे चैनल देखने के लिए आपको MPEG-4 setup box लगाना होगा। तो MPEG-2 setup box में आज की डेट में आपको चौरानवे चैनल देखने को मिलेंगे। तो देखते दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में DD FREE DISH के सेप्टोक्स में आने वाली No Signal की प्रॉब्लम को सोल्व करने का सबसे आसान तरीका बता दिया। अब दोस्तों अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को आप लाइक कर लीजिए और इसे अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर भी कर दीजिए। और आगे भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए अभी हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दिए घंटे के निशान को दबा के ऑल के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए। अब मिलते हैं दोस्तों अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।